हेलो दोस्तों, welcome to horror vibes. Men in Black Will Smith की एक बहुत ही फेमस मूवी है, लेकिन क्या आपको पता है कि इस मूवी का जो प्लॉट है, जिसकी जो स्क्रिप्ट है, वो हल्का फुल्का रियलिटी से बेस्ड है? नहीं, मेरे पास इसका कोई प्रूफ तो नहीं है, लेकिन एक क्लिप ज़रूर है जो कि मैं आपको INSTAGRAM पे भेज दूंगा अगर मैं किसी वजह से उसको अपलोड नहीं कर पाया तो। ऐसे बहुत से लोग हैं जिन्होंने दावा किया है कि उन्होंने काले कपड़ों वाले बहुत अजीब से आदमियों को देखा है जो अचानक से उनके सामने आते हैं, कुछ बातें करते हैं और गायब हो जाते हैं। इनसे जुड़ी हुई कुछ घटनाएं भी मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो हॉरर स्टोरीज और mysterious स्टोरीज सुनने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आपके साथ भी कोई घटना घटी हो तो आप मुझे मेरे INSTAGRAM पे भेज सकते हैं। INSTAGRAM का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो ज़्यादा टाइम न लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और खो जाते हैं अंधेरों में।
ये घटना घटी थी हैरोल्ड के साथ। ये घटना उसके साथ जून 1947 में घटी थी। जिस जगह ये घटना घटी थी उस जगह का नाम था प्यूजेट साउंड, जो कि वॉशिंगटन स्टेट में पड़ता है। हैरोल्ड अपने बच्चे के साथ वॉशिंगटन स्टेट के एक सी में फिशिंग करने गया था। उसके बच्चे का नाम था हैरी। उनके साथ उनका एक पालतू जानवर भी था जिसका नाम उन्होंने डोमिन रखा था। हैरी अपनी पूरी लाइफ में पहली बार अपने पिताजी के साथ फिशिंग करने गया था, जो कि उसके लिए एक अच्छा और एक नया एक्सपीरियंस था, लेकिन बस कुछ ही समय के लिए। उस वक्त शाम के करीब पाँच या छः बज रहे थे और फिशिंग कंप्लीट करने के बाद वो दोनों लोग अपनी बोट को लेके नदी के किनारे जा रहे थे। तभी कुछ समय के लिए सब कुछ एकदम शांत हो गया। कहते हैं कि आने वाले हर खतरों की खबर जानवरों को हम इंसानों से पहले पता चल जाती है। उनकी बोट जब किनारे की तरफ वापस जा रही थी तभी डोमिन अचानक से भौंकने लगा और वो अपना भौंकना बंद ही नहीं कर रहा था। हैरोल्ड को लगा कि डोमिन को शायद भूख लगी है, इसलिए उसने उसको कुछ कच्ची मछलियाँ दे दी, लेकिन वो उसने नहीं खाई और आसमान की तरफ देख के और ज़ोर-ज़ोर से भौंकने लगा। वो बिल्कुल रुक ही नहीं रहा था। ऐसा लग रहा था कि वो किसी चीज़ को देख के बहुत ही ज़्यादा डर गया था। हैरी के पास एक पुराना कैमरा था जो वो अपने पहले फिशिंग के एक्सपीरियंस की कुछ फ़ोटोग्राफ्स खींचने के लिए लाया था। उसने डोमिन की भौंकते हुए फ़ोटो भी खींची थी, जिसकी वजह से पूरे कैमरे का फ्लैश पूरी बोट पर फैल गया था। लेकिन हैरी ने बस दो ही फ़ोटो खींची थी, जिसकी वजह से कैमरे का फ्लैश सिर्फ दो ही बार ऑन हुआ था। लेकिन फिर अचानक से दो बार और फ्लैश दिखाई दी। ये देख के हैरोल्ड और हैरी दोनों लोग शॉक हो गए थे। पहले उनको लगा कि उनकी कोई फ़ोटो खींच रहा है, लेकिन फिर करीब दस मिनट के बाद उनकी बोट किनारे पर पहुंच गई थी और वो अपना सारा सामान बोट से उतारने लगे।
तभी हैरोल्ड ने आसमान में कुछ अजीब सा देखा। उनको आसमान में छह डोनट के शेप की आकृति दिखाई दी, जो कि उनके ऊपर से ही धीरे धीरे निकल रही थी। सबसे पहले ये चीज़ हैरी ने साफ साफ देखी। वो और कुछ नहीं, छह उड़न तश्तरियाँ थीं, यानी कि यूएफओ। वो वहाँ पर बस कुछ ही सेकंड्स के लिए दिखाई दी थीं। इतने में हैरी ने उनकी फ़ोटोज़ खींच ली और डोमिन उनको देख के तुरंत भौंकने लगा। उन छह उड़न तश्तरियों में से अजीब तरह की रोशनी निकल रही थी, जिसकी चमक पानी पर पड़ रही थी। डोमिन उनको देख के और ज़ोर से भौंकने लगा और उनके पीछे दौड़ते हुए भागने लगा। हैरी उसको रोकने की कोशिश कर रहा था, लेकिन डोमिन रुका नहीं। तभी उनमें से एक उड़न तश्तरी अपने आप नीचे आने लगी और उसमें से अजीब तरीके का लिक्विड निकल रहा था। नीचे आते ही वो उड़न तश्तरी अजीब सी रोशनी निकाल रही थी। ऐसा लग रहा था कि वो नीचे गिर के फट जाएगी। डोमिन उसको देख के भौंक रहा था। तभी वो उड़न तश्तरी आके डोमिन के ऊपर गिर गई और वो वहीं पर ही मर गया। आसमान में वो बाकी की पांच उड़न तश्तरियां अपने आप कुछ ही देर में गायब हो गईं। ये पूरा हादसा करीब एक मिनट से भी कम के समय में हो गया। उस वक्त उस एरिया में हॉरोल्ड और उसके बेटे के अलावा कोई भी नहीं था। वहाँ पर और भी कई लोगों की बोट्स खड़ी थीं, लेकिन वो सारी की सारी बोट्स खाली थीं। हॉरोल्ड और हैरी तुरंत गिरी हुई उड़न तश्तरी की तरफ भागते हुए गए और जब वो वहाँ पहुँचे तो उन्होंने देखा कि डोमिन उस यूएफओ को नीचे दबा हुआ है और मर चुका है। उस गोल उड़न तश्तरी में से अजीब तरह का ग्रीन कलर का कोई लिक्विड निकल रहा था और वो काफ़ी ज़्यादा ठंडी थी। हैरी डोमिन की मरने की वजह से बहुत ज़ोर ज़ोर से रो रहा था। हॉरल ने तुरंत हैरी के कैमरे से उस उड़न तश्तरी की फ़ोटो खींच ली। वो इतनी भारी थी कि हॉरल उसको हिला भी नहीं पा रहा था और वो बहुत ज़्यादा ठंडी भी थी, इसलिए उसको छूना मुमकिन नहीं था।
वो यूएफओ अजीब से मेटल की बनी हुई थी, ना ही वो लोहा था और ना ही स्टील। हॉरल्ड ने उसकी तीन फोटोएं खींची। उसके बाद कैमरे का रोल ख़त्म हो गया था, जिसकी वजह से वो उसकी और फ़ोटोज़ नहीं खींच पाया। करीब आधे घंटे तक वो लोग वहीं पर थे और उसमें से कुछ भी नहीं निकला। उस यूएफओ से जिस जगह से वो लिक्विड निकल रहा था, वो भी अपने आप ठीक हो गया था और बस वहीं पर पड़ा हुआ था। डोमिन की बॉडी भी एकदम जम गई थी। हॉरोल्ड को कुछ ठीक नहीं लग रहा था, इसलिए वो हैरी को लेके तुरंत घर की तरफ निकल गया, क्योंकि वो समझ गया था कि ये स्पेसशिप है और वो बाकी की पांच स्पेसशिप इसको लेने ज़रूर आएंगी। उस वक्त शाम के करीब आठ बज रहे थे और सूरज एकदम डूब चुका था। हॉरल्ड अपना सारा सामान वहीं पर छोड़ के हैरी और उसके कैमरे को लेके घर की तरफ निकल गया, जो कि उस जगह से करीब दस माइल की दूरी पर था।
उसको घर पहुंचते पहुंचते रात के करीब नौ बज चुके थे। घर जाके उसने अपनी बीबी को सारी घटी घटनाओं के बारे में बताया और किसी से भी कुछ ना बताने के लिए बोला। उसने उस कैमरे को हैरी के रूम में ही रख दिया और उसने सोचा कि कल जाके वो इसके बारे में कई लोगों को बताएगा। रात के करीब दो बज रहे थे और हॉरल्ड के दरवाजे पर किसी ने नॉक किया। हॉरल्ड ने पहली बार उस नॉक को सुना, लेकिन उसको नज़रअंदाज कर दिया और दूसरी बार फिर जब उसी दरवाजे पर नॉक हुआ तो वो अचानक से उठ गया। जब उसने जाकर के दरवाज़ा खोला तो उसने देखा कि दो आदमी उसके दरवाजे पर खड़े थे। उन दोनों ने काले कलर के कपड़े पहने हुए थे, जिसमें काला सूट और काला पैंट था। वो लोग एक कार से आए थे और वो कार बहुत ही ज़्यादा पुरानी लग रही थी। उस कार के अंदर ड्राइविंग सीट पर भी एक आदमी बैठा हुआ था, जो कि उसी की तरफ़ देख रहा था। उन तीनों आदमियों ने काले रंग के चश्मे लगाए हुए थे। ये देख के हॉरोल्ड को थोड़ा अजीब लगा, क्योंकि रात के अंधेरे में काले रंग के चश्मे लगाकर घूमना बहुत ही अजीब बात थी और काले रंग के चश्मे लगाकर ड्राइव करना तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। फिर भी उन्होंने काले रंग के चश्मे पहन रखे थे। उन दोनों ने जिस काले रंग के सूट को पहना हुआ था, उसमें वही अजीब हरे रंग का लिक्विड लगा हुआ था, जो उस गिरे हुए स्पेसशिप से निकल रहा था। उनकी हाइट करीब छः फीट की थी। हॉरोल्ड ने जब उनसे उनके बारे में पूछा तो उन्होंने कुछ भी नहीं बोला। वो बस 20 सेकंड तक शांत रहे और करीब 20 सेकंड तक शांत रहने के बाद उन्होंने हॉरल्ड से उसके कैमरे के बारे में पूछा और बोला कि मुझे अपना कैमरा दे दो। उनके कैमरा मांगने पर वो थोड़ा शौक हो गया और तभी उसने गुस्से से बोला कि आखिर तुम कौन हो और क्या चाहते हो? इतनी रात में डिस्टर्ब करने का क्या मतलब है? तभी उस आदमी ने उसको उसके घर की तरफ़ ढकेल दिया और वो दोनों लोग हॉरल्ड के घर के अंदर आ गए और दरवाजे को अंदर से बंद कर लिया। तभी उस आदमी ने अपने कोट से बंदूक निकाली और बहुत ही ठहरी हुई आवाज़ में हॉरल्ड की तरफ़ बंदूक को पॉइंट किया और बोला कि मुझे अपना कैमरा दे दो। तभी उसने डरते हुए उन दोनों को बताया कि वो कैमरा उसके बेटे हैरी के कमरे में है। ये सब आवाज़ सुन के उसकी बीवी तुरंत कमरे से बाहर निकल के आ गई। तभी उस दूसरे आदमी ने उसकी बीवी की तरफ़ भी गन पॉइंट कर दिया। वो चिल्लाने लगी और तभी उस आदमी ने दोबारा बोला कि अगर तुम अपने जान की सलामती चाहती हो तो वो कैमरा हमें दे दो। ये भी उस आदमी ने बहुत ही ज़्यादा ठहरी हुई आवाज़ में बोला। तभी हॉरल्ड भागते हुए हैरी के रूम में गया और कैमरा लेके उस आदमी के पास आया और उसको कैमरा दे दिया। उन्होंने कैमरे के सारे नेगेटिव्स को निकाल लिया और कैमरा उन्हीं के सामने फेंक दिया और वो लोग जाने लगे।
जाते हुए उन्होंने हॉरल्ड से बोला कि अगर तुमने इसके बारे में किसी को कुछ भी बताया तो याद रखना तुम्हारी फैमिली ज़िंदा नहीं रहेगी। इतना बोल के वो लोग अपनी कार में बैठ के जाने लगे और जाने से पहले उन्होंने अजीब से एक गैस की बॉल उनके रूम में फेंक दी, जिसकी वजह से उन लोगों को हल्का हल्का नशा हो गया और वो लोग धीरे धीरे बेहोश हो गए। अगले दिन जब हेरोल्ड और उसकी वाइफ दोनों लोग नींद से उठे तो उनके सामने उनका लड़का हैरी खड़ा था, जो उनको जगाने की कोशिश कर रहा था। उनके घर का मेन दरवाज़ा अंदर से बंद था और वो कैमरा वहीं सोफे में बगल की टेबल पर रखा हुआ था। उसने जब उस कैमरे को उठाया और चेक किया तो उसके अंदर कैमरे के नेगेटिव्स नहीं थे, वो पूरा खाली था। वो लोग कौन थे और कहाँ से आए थे कुछ भी नहीं पता था। उन्होंने अपने करीबी पुलिस स्टेशन में इस बात की कंप्लेन भी की, लेकिन उनके घर से कोई भी चोरी नहीं हुई थी और ना ही किसी भी तरीके की ज़बरदस्ती की गई थी। उन तीनों आदमियों का और उनकी कार का कुछ भी पता नहीं चला और ना ही किसी ने उनको आते जाते देखा। वो लोग कहाँ से आए थे और कहाँ चले गए, इस बारे में किसी को कुछ भी नहीं पता था। हॉरोल्ड जब अगले दिन उस जगह पर गया जहाँ पे वो यूएफओ गिरा था तो वहाँ पर उसको कुछ भी नहीं मिला और ना ही उसके कुत्ते की लाश मिली। हॉरोल्ड को कभी पता नहीं चला कि वो काले कपड़ों वाले आदमी आखिर थे कौन और उन लोगों को उस कैमरे के बारे में किसने बताया। हॉरोल्ड और उसके बेटे के अलावा उस कैमरे में खींची गई फ़ोटोज़ के बारे में किसी को कुछ नहीं पता था। उस वक्त के लोकल न्यूज़पेपर में भी ये खबर छपी थी, लेकिन हॉरोल्ड के पास कोई प्रूफ नहीं था, इसलिए लोग उसे झूठा बोलने लगे। कोई प्रूफ न होने पर पुलिस ने भी किसी भी तरह की कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं की और फिर इस बारे में हॉरोल्ड ने किसी से बात ही नहीं की और वो शांत हो गया। तो ये थी पहली घटना। अब मैं आपको दूसरी घटना बताने वाला हूँ। ये दूसरी घटना जिस आदमी के साथ घटी थी उसका नाम था रॉबर्ट। ये घटना उसके साथ 1967 में घटी थी। ये घटना जिस जगह घटी थी उस जगह का नाम टॉलिटो सिटी है, जो कि ओहायो में पड़ता है। रॉबर्ट अपने दोस्त के घर से लौट रहा था और वो अपने घर जा रहा था। उस वक्त रात के करीब आठ बज रहे थे। वो जिस रास्ते पर जा रहा था वो आम तौर पे काफ़ी खाली रास्ता था, क्योंकि वो उसके घर जल्दी पहुंचने का एक शॉर्टकट था। वो गाड़ी चलाते वक्त थोड़ा सा नशे में भी था, जिसकी वजह से उसको गाड़ी चलाने में थोड़ी दिक्कत हो रही थी। रॉबर्ट के दोस्त माइक ने उसको घर ना जाने के लिए बोला, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा नशे में था और वो गाड़ी ना चला पाता। लेकिन अगले दिन उसको किसी ज़रूरी काम से जाना था, इसलिए उसका रात में निकलना ही ज़रूरी था। रास्ता काफ़ी ख़राब था, जिसकी वजह से कार काफ़ी ज़्यादा हिल रही थी और डिसबैलेंस भी हो रही थी।
उसकी कार के आगे की दोनों लाइट में से एक लाइट खराब थी और रोड ठीक से नहीं दिख रही थी। जिस रास्ते से वो जा रहा था, वो रास्ता दोनों तरफ से एकदम सुनसान था। एक तरफ से वो रास्ता पूरा जंगलों से घिरा हुआ था और दूसरी तरफ पूरी सीधी प्लेन ज़मीन थी। कुछ दूर जाने के बाद कच्चा रास्ता ख़त्म हो गया और अच्छी रोड चालू हो गई। उसकी वजह से रॉबर्ट ने अपनी गाड़ी की स्पीड थोड़ी बढ़ा ली। कुछ आगे जाते ही रोड के बीच में एक गड्ढा था, जिसकी वजह से रॉबर्ट की आगे का टायर उस गड्ढे में चला गया और उसकी गाड़ी डिसबैलेंस हो गई। डिसबैलेंस होके उसकी गाड़ी जंगल के अंदर चली गई और एक पेड़ से टकरा गई। उसके कार को काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हुआ, लेकिन रॉबर्ट को चोट नहीं लगी। उसने जब कार के अंदर से उस पेड़ को देखा तो वो कोई पेड़ नहीं था, एक सिल्वर कलर की उड़न तश्तरी थी जो कि उसकी कार से लड़ के करीब तीन से चार इंच पीछे चली गई थी। उसकी कार उस उड़न तश्तरी से इतनी तेज़ लड़ी थी कि उसके कार का आगे का बोनट पिचक गया था। वो जब कार से निकल के उस उड़न तश्तरी को देखने लगा तो वो बहुत ही ज़्यादा तेज़ से चमकने लगी और चमकते हुए वो रॉबर्ट की आंखों के सामने ही गायब हो गई। ये पूरा हादसा करीब 40 से 50 सेकंड के बीच में ही हुआ। उस यूएफओ के गायब होते ही रॉबर्ट को बहुत ही ज़्यादा अजीब लगा। पहले उसको लगा कि ये सब शायद उसका कोई वहम है, क्योंकि उसने बहुत ही ज़्यादा दारू पी रखी थी। लेकिन तभी उसकी नज़र उसकी कार के बोनट पे गई जो कि चमक रहा था। उसने जब ठीक से देखा तो उसकी कार के बोनट पे उस स्पेसशिप का एक टुकड़ा अंदर घुसा हुआ था जो कि बहुत ज़्यादा चमक रहा था। रॉबर्ट ने जब उसको छूने की कोशिश की तो वो उसको छू भी नहीं पा रहा था क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा ठंडा था। उस वक्त रात के करीब दस बज रहे थे और वो उस जगह पर अकेला था। उसने एक कपड़े की मदद से उस टुकड़े को अपने कार से बाहर निकाला और अपने घर पैदल ही चला गया। जब वो उस स्पेसशिप के टुकड़े को लेके अपने घर गया तो वो और भी ज़्यादा ठंडा हो चुका था। उसने उस टुकड़े को अपने टेबल पे रखा और सो गया। अगले दिन जब वो उठा तो उसने देखा कि वो टुकड़ा पहले से ज़्यादा ठंडा हो चुका था। उसने किसी को भी इन्फॉर्म नहीं किया और उसने तुरंत यूएफओ को टूटे हुए उस टुकड़े को ले जाके अपने एक दोस्त को दिया और उसको अपने साथ घटी उस घटना के बारे में भी बताया। उसके दोस्त का नाम था वैली। वो एक साइंटिस्ट था जो कि बायो माइक्रो वायरस पर रिसर्च कर रहा था। उसके और भी कई जानने वाले दोस्त थे जो इन सब चीज़ों पे रिसर्च कर रहे थे। उसके दोस्त वैली ने उस स्पेसशिप के टुकड़े को जांच के लिए भेज दिया और उसकी रिपोर्ट आने में करीब तीन से चार दिन लगने वाले थे, इसलिए उसने रॉबर्ट को तीन से चार दिन इंतज़ार करने के लिए बोला। उस घटना के करीब दो दिन बाद रात के करीब एक बजे रॉबर्ट के टेलीफोन की घंटी बजी। उस वक्त कॉल पे वैली था। वैली ने रॉबर्ट को तुरंत अपने घर आने के लिए बोला।
रॉबर्ट उसी वक्त अपने कपड़े बदल के वैली के घर की तरफ जाने लगा। उसने जैसे ही घर के बाहर निकलने के लिए अपने घर का मेन दरवाज़ा खोला, वहां पर तीन आदमी खड़े थे। उन तीनों आदमियों ने एक जैसे कपड़े पहने हुए थे और तीनों आदमियों ने काले रंग की कैप लगाई हुई थी। उन काले रंग की कैप्स के नीचे उन तीनों ने चश्मे पहन रखे थे और तीनों लोगों ने काले रंग के कपड़े पहन रखे थे, जिसमें काली पैंट, वाइट शर्ट और ब्लैक कोट था। उन तीनों में से पहले आदमी ने रॉबर्ट से साफ-साफ यूएफओ के उस टूटे हुए टुकड़े को मांगा। उसने वो बात एकदम ऐसे बोली जैसे कि कोई रोबोट बोल रहा हो। बाकी के दो आदमी जो पीछे खड़े थे, उनके चेहरे को देख के ऐसा लग रहा था कि उनके चेहरे प्लास्टिक के हैं। उनके चेहरे एकदम सफ़ेद थे और चांद की रोशनी उनके चेहरे के ऊपर से काफ़ी ज़्यादा रिफ्लेक्ट हो रही थी। पहले रॉबर्ट एकदम शांत था, फिर उस काले सूट वाले आदमी ने रॉबर्ट से दोबारा पूछा। उसके दोबारा पूछने पर रॉबर्ट ने कोई भी जवाब नहीं दिया। तभी उसमें से एक आदमी ने बोला कि अगर वो अपने परिवार की सलामती चाहता है तो वो उन्हें चुपचाप वो स्पेसशिप का टूटा हुआ टुकड़ा दे दे। इतना बोलते ही रॉबर्ट ने उन तीनों आदमियों को बताया कि उसने वो टुकड़ा अपने दोस्त वैली को रिसर्च के लिए दिया है। रॉबर्ट के इतना बोलते ही उन तीनों आदमियों में से एक आदमी ने अपने जेब से एक पेन का टुकड़ा निकाला और उस पेन के टुकड़े को रॉबर्ट के गले में घुसा दिया। शायद वो एक इंजेक्शन था जिसकी वजह से रॉबर्ट उसी वक्त बेहोश हो गया। इसके बाद का उसको कुछ भी याद नहीं। अगले दिन जब रॉबर्ट उठा तो वो अपने बेड पर सो रहा था और उसने वही कपड़े पहने हुए थे जो वो आखिरी बार उन आदमियों से मिलते वक्त पहना हुआ था। वो तुरंत अपने घर के मेन दरवाजे पर गया जो कि अंदर से बंद था। पहले उसको लगा कि शायद वो कोई सपना देख रहा था, लेकिन फिर उसको याद आया कि रात में वैली ने उसको अपने घर में आने के लिए बोला था। वो तुरंत भागते हुए वैली के घर गया। जब वो वैली के घर पर पहुंचा तो वहां पर वो नहीं था। रॉबर्ट ने उसके घर वालों से पूछा तो उन्होंने बताया कि वैली कल रात में तुमसे मिलने के लिए तुम्हारे घर गया था, उसके बाद से वो घर नहीं आया। रॉबर्ट जब वैली के कमरे में गया तो उसका कमरा काफ़ी बिखरा हुआ था। ऐसा लग रहा था कि कोई उस कमरे में कुछ ढूंढने की कोशिश कर रहा हो। उस दिन के बाद से वैली का कुछ भी पता नहीं चला और किसी ने उसको नहीं देखा। रॉबर्ट ने जब पुलिस में जाकर कंप्लेन की तो पुलिस वालों का शक खुद रॉबर्ट के ऊपर ही जा रहा था, क्योंकि वो आखिरी आदमी था जिससे वैली ने बात की थी। कोई भी रॉबर्ट पर विश्वास नहीं कर रहा था। रॉबर्ट ने जब अपने साथ घटी उस घटना के बारे में भी बताया तो किसी ने भी उस पर कोई भी विश्वास नहीं किया।
कुछ महीनों तक रॉबर्ट को पुलिस वालों ने पकड़ के रखा। उसके बाद रॉबर्ट को छोड़ दिया गया, क्योंकि उनको ये पता चल गया था कि जब वैली गायब हुआ तो रॉबर्ट अपने घर पर था। रॉबर्ट हमेशा यही सोचता था कि आखिर वो काले कपड़े वाले आदमी थे कौन और उनको उस स्पेसशिप के टूटे हुए टुकड़े के बारे में किसने बताया। उसके दिमाग में अक्सर ये सवाल गूंजता था कि आखिर वैली ने रात में उसको फ़ोन करके क्यों बुलाया, ऐसी क्या जानकारी थी जो वैली को उसे रात में ही बतानी थी, और वो आदमी उस स्पेसशिप के टुकड़े को आखिर मुझसे क्यों छीनना चाह रहे थे। ऐसा क्या राज था जो वो काले कपड़े वाले आदमी छुपाना चाह रहे थे। हो ना हो वैली के गायब होने के पीछे उन काले कपड़े वाले आदमियों का ही हाथ था और वैली ऐसा कुछ जान चुका था जो वो आदमी किसी को भी पता लगने नहीं देना चाहते थे, और अब ये राज हमेशा राज ही रहेगा। अब मैं आपको तीसरी घटना बताने वाला हूँ। ये तीसरी घटना जो मैं आपको बताने वाला हूँ, ये घटना घटी थी टोनी के साथ, जो कि यूनाइटेड स्टेट के एक गांव अथुर के रहने वाले हैं। ये घटना 2003 की है। तब टोनी रोज की तरह अपने परिवार वालों के साथ डिनर कर रहा था। उन दिनों उसके एरिया में कुछ इलेक्ट्रिसिटी की प्रॉब्लम चल रही थी, जिसकी वजह से रात में काफ़ी अंधेरा हो जाता था और आसपास के घर भी एक दूसरे से काफ़ी दूर बने हुए थे और वहाँ ज़्यादा लाइट नहीं थी। नवंबर का महीना था और टोनी और उसकी फैमिली रात में डिनर कर रहे थे। डिनर करने के बाद टोनी और उसके पापा बाहर कचरा फेंकने गए और तभी उन्होंने देखा कि एक कार जिसके अंदर कोई बैठा हुआ है। अंधेरे की वजह से उनको कुछ दिखाई नहीं दिया। वो कार उनके घर के सामने खड़ी थी और फिर अचानक से अंदर जंगलों की तरफ चली गई। ये बात उनको बहुत अजीब लगी क्योंकि उस एरिया में कभी कोई कार नहीं आती है। थोड़ी देर बाद वो कार जिस जगह गई वहाँ पर छह सफ़ेद आकृतियाँ दिखाई देने लगी, जो कि काफ़ी देर तक वहीं पर खड़ी थी। कुछ देर तक वो आकृतियाँ वहीं पर घूम रही थीं और आपस में एक दूसरे के इर्द गिर्द भी घूम रही थी। जब टोनी ने ये सब देखा तो वो तुरंत अपने दादाजी का एक पुराना वीडियो रिकॉर्डर ले आया, जिसमें उसने उन छह आकृतियों को रिकॉर्ड किया। कुछ देर बाद एक अजीब सी रोशनी चमकी और वो छह आकृतियां वहां से गायब हो गईं। जहां पे वो सारी की सारी आकृति थी, वो एरिया टोनी के घर से करीब 200 यार्ड की दूरी पर था। वो चीज़ क्या थी किसी को कुछ भी नहीं पता था और वो कार में वो लोग कौन थे इस बात का भी किसी को कुछ नहीं पता चला। आखिर वो लोग जंगल की तरफ क्यों गए थे और वो रोशनी क्या थी, इस बारे में किसी को कुछ भी नहीं पता चला। टोनी ने जिन आकृतियों की वीडियो रिकॉर्ड की थी वो आपको मेरे INSTAGRAM पर मिल जाएगी और अगर किसी कारणवश मैं उसको अपलोड नहीं कर पाया तो आप मुझे मैसेज करके भी उस वीडियो को ले सकते हैं।
तो दोस्तों ये थी तीन घटनाएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी और मैं अगली वीडियो किस टॉपिक पर बनाऊं। और क्लिप देखने के लिए आप मुझे मेरे INSTAGRAM पे मैसेज कर लेना। और मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।